हे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं p i industries के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 3262.10 इसकी करंट प्राइस चल रही है और फ्राइडे के दिन हमें लगभग 0.93% नीचे के लेवल पे क्लोजिंग भी देखने को मिल चुकी है। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। जैसे कि अभी आप देख सकते हो स्टॉक जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पे कारोबार करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, क्योंकि पहले भी स्टॉक जो है इसी लेवल पर आने के बाद में मल्टीपल टाइम हमें यहीं से ऊपर की ओर इसमें बाउंस भी देखने को मिल चुका था। अगर से आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो यहाँ पे एक मंडे के दिन एक ग्रीन कैंडल बन के क्लोजिंग होने का वेट करिए। जैसे ही हमें इसमें क्लोजिंग मिल जाती है तो फर्दर हमें स्टॉक में और भी अच्छी तेजी कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। तो फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो इसके नीचे का छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के आप फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। तो इसके चलते ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन होने वाला है। अगर से इसको ब्रेक करके नीचे के साइड में कैंडल क्लोजिंग दे देती है तो फर्दर गिरावट हमें इसमें कंटिन्यू होते हुए भी दिखाई दे सकती है। तो चलिए दोस्तों, अब हम चेक कर लेते हैं इसका स्कोर कार्ड, लास्ट फोर ईयर का financial ट्रेंड और एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो एवरेज परफॉर्मेंस हमें देखने को मिल रही है, वैल्यूएशन इसका हाई है, ग्रोथ जो है एवरेज देखने को मिल रही है, प्रॉफिटेबिलिटी हाई है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। एंट्री पॉइंट की बात करेंगे तो स्टॉक जो है ओवर प्राइस्ड है लेकिन ओवरबॉट जोन में नहीं है, तो आप यहां से फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। और सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज होती है, नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री का प्लान बनाए तो नो रेड फ्लैग देख के ही आपको उसमें जो है एंट्री का प्लान बनाना है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का financial ट्रेंड। 2019 से लेकर 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। कंपनी की ग्रोथ की बात करेंगे तो ईयर बाय ईयर जो है कंपनी की काफ़ी अच्छी ग्रोथ हमें दिखाई दे रही है। रेवेन्यू और प्रॉफिट में काफ़ी अच्छे जंप दिखाई दे रहे हैं। इसके चलते जल्दी स्टॉक में अगेन ऊपर की ओर हमें बाउंस देखने को मिल सकता है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट, एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। दोस्तों अभी तक आपने एंजल वन में डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। ट्वेंटी एनालिस्ट हमें यहाँ पे सिक्सटी थ्री परसेंट बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी सलाह हम उसको कंसीडर कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं एंजल वन ऐप में।
दोस्तों अब हम आ चुके हैं एंजल वन ऐप में। सिंपली वॉच लिस्ट में आ जाना है। वॉच लिस्ट में आने के बाद आपको ऊपर के साइड में सर्च बॉक्स दिखाई दे रहा होगा। सर्च बॉक्स में स्टॉक का नाम सर्च करना है। जैसे हमें p i industries का देखना है तो हम यहाँ पे सर्च कर लेंगे। अगेन इस पर हम टैप करेंगे, ये हमारी वॉच लिस्ट में सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। अगेन हम इस पर टैप करेंगे। टैप करने के बाद देखिए कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे आप इसकी करंट प्राइस देख सकते हो, ऑप्शन चेन देख सकते हो, चार्ट्स देख सकते हो, स्टॉक की डिटेल्स भी आप यहीं से देख सकते हो। हमें सिंपली इसका चार्ट ओपन करना है तो हम यहाँ पे चार्ट पे टच करेंगे। चार्ट पे टच करने के बाद देखिए कुछ इस तरह से हमारे मोबाइल स्क्रीन में इसका चार्ट भी दिखाई दे रहा है। अगेन हम यहाँ से बैक करेंगे। बैक करने के बाद अगेन इस पर हम टैप करेंगे। टैप करके देखिए बाय का ऑप्शन यहाँ पे दिया है। बाय पे हम टच करेंगे। टच करने के बाद यहाँ पे क्वांटिटी एंटर करना है। मान लीजिए हमें ट्वेंटी क्वांटिटी बाय करना है तो हम यहाँ पे ट्वेंटी एंटर करेंगे। यहाँ पे लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिया है। लिमिट यानी कि आपकी मनपसंद प्राइस पे आप खरीद सकते हो। अभी इसकी प्राइस चल रही है thirty two hundred six six hundred Thirty two hundred six twenty इसकी करंट प्राइस चल रही है। अगर आप इसको थर्टी टू हंड्रेड फिफ्टी पे बाय करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे लिमिट में एंटर करके रखेंगे। जब भी प्राइस वहाँ पे आ जाएगी आपका ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो जाएगा। और मार्केट रेट जो होता है, जो करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे आपका ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो जाता है। प्रोडक्ट टाइप यहाँ पे दिया है डिलीवरी और इंट्रा डिलीवरी, यानी अगर आप स्टॉक को ओवरनाइट के लिए होल्ड करना चाहते हैं तो आप डिलीवरी में बाय करेंगे। एक दिन से ज़्यादा के लिए अगर होल्ड करना है तो डिलीवरी में करेंगे। और अगर से आप स्टॉक को same day by same day sell करना चाहते हैं तो आप उसको इंट्राडे में बाय करेंगे। बाय पे हम यहाँ पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद कंफर्म बाय करेंगे। कंफर्म बाय करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए और ये जो वीडियो बनाई गई है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने financial adviser से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।